हेलो स्टूडेंट्स, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट क्लास 11th hornbill book की पोएम नंबर 1 है a photograph. इसके हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स को कवर कर रहे हैं। तो ऐसे ही कुछ क्वेश्चन आज हम यहाँ कवर करेंगे। स्टार्ट करते हैं हम स्टूडेंट अपने इन क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन है, what does the poetess say about her mother's face, कि जो कवित्री हैं वो अपनी माँ के फेस के बारे में क्या कहती हैं। तो आंसर है, Shirley Toulson says that her mother's face was very sweet. अब जो शर्ली टॉल्सन है और ये कौन है, ये इस कविता a photograph की पोइटस हैं और इन्होंने ये कविता अपनी माँ को एक श्रद्धांजलि के रूप में अर्पित की है। तो वो ये कहती हैं इस पोएम के अंदर कि उनकी माँ का जो चेहरा है वो बहुत ही स्वीट है। Her face was full of innocence, और उनका जो फेस है मासूमियत से भरा हुआ है। Her face was very fair, अब उनका जो फेस था वो बहुत ही ज़्यादा गोरा था। And her hair was flowing over her face, और उनके जो बाल थे वो उस photograph में उनके चेहरे के ऊपर उड़कर आ रहे थे। Her smiling face looked very cute through the hair, और बालों के बीच में से उनका मुस्कुराता हुआ चेहरा बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा था। She was the eldest of the sisters and the cutest looking. अब वो अपनी बहनों में, और ये बहनें कौन थी, उनकी चचेरी बहनें थीं ये, तो अपने कजन्स में वो सबसे बड़ी थी और सबसे ज़्यादा वो प्यारी नज़र आ रही थी। तो इस तरीके से पोइटस ने अपनी माँ के फेस की सुंदरता को बखान किया है कि उनका फेस के ऊपर बाल आए हुए हैं और बालों के बीच से उनका मुस्कुराता हुआ चेहरा बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और इस photograph में वो कितनी बड़ी थी स्टूडेंट्स, इस photograph में वो 12 साल के लगभग थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, why does the poetess feel nostalgic, जो कि जो पोइटस हैं, कवित्री हैं, वो अपने बीते पलों को क्यों याद कर रही हैं। तो आंसर है, the poetess sees an old photograph और her mother in which she was standing on the beach with her two cousins Dolly and Betty. अब जो पोइटस हैं उनके सामने एक photograph आ जाता है और वो उस photograph को देख रही हैं जिसमें उनकी माँ है और उनकी माँ खड़ी है एक बीच पर और उसके दोनों तरफ उनकी कज़न्स है डोली एंड बेटी, और ये क्या है, ये उनकी चचेरी बहनें हैं। They were walking and enjoying the cool breeze on the beach. अब वो सारी की सारी जो है चल रही हैं बीच पर, लहरों के बीच में, और उसके साथ साथ वो बीच की ठंडी ठंडी कूल हवाओं को एंजॉय कर रही हैं। तो ऐसा कैसे पता लगता है photograph से कि वहाँ ठंडी हवाएं चल रही थी बीच पर, क्योंकि उनके बाल जो थे उस photograph में उड़ के उनके फेस के ऊपर आए हुए थे। तो इसलिए पता लगता है स्टूडेंट्स कि वहाँ पर कूल ब्रीज जो है वो चल रही थी और समुद्र पर चलने वाली हवाएं ठंडी ही हुआ करती हैं।
The photograph captured her mother sweet and smiling face. अब ये जो photograph है जब ये ली गई थी तो उसमें इनकी जो माँ का चेहरा था वो बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा था और उनका फेस जो था एक स्माइलिंग फेस था। At that time she was around 12 years old और इस photograph में वो लगभग 12 साल की उम्र की हैं। She remembers that once when her mother was looking at this picture, अब वो उस घटना को याद करती हैं जब उनकी माँ ने इसी photograph को उनके साथ देखा था। She laughed और वो बड़े ज़ोर से हंस पड़ी थी। In this picture she was dressed very strangely, क्योंकि इस पिक्चर में वो बहुत ही ज़्यादा अजीब से कपड़ों में नज़र आ रही हैं। Now she does not has her mother, और अब उनके पास उनकी माँ नहीं है। तो उनकी माँ ने जब इस photograph को देखा था तो वो हंस पड़ी थी और अपनी बेटी को यानी कि शर्ली टॉलसन को उन्होंने ये कहा था कि देखो मैंने कितने अजीब कपड़े डाले हैं।
Now she does not has her mother और अब वो अपनी माँ के साथ नहीं है।
She has left this world, उन्होंने इस दुनिया को छोड़ दिया। Now she has memories of her, that's why poetess is sad. और अब केवल उनके पास सिर्फ उनकी यादें हैं अपनी माँ की, और इसी वजह से जब वो photograph को देखती हैं तो वो अपने बीते हुए पलों को याद करती हैं और याद करके क्या होता है कि वो बहुत ही ज़्यादा उदासी से भर जाती हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स हमारे पास, the sea appears to have changed less, कि जो सी है वो बिल्कुल चेंजलेस है यानी कि उसके अंदर कोई बदलाव नहीं आता। In comparison to the three girls who enjoyed the sea holiday, बजाय कि इसके कंपैरिजन में कि जो तीन लड़कियां हैं जो कि सी हॉलीडे पर वहाँ पर नज़र आ रही हैं और एंजॉय कर रही हैं अपने हॉलीडे को, तो इस पर कमेंट कीजिए। तो क्वेश्चन आपसे बेसिकली ये पूछ रहा है स्टूडेंट्स कि ये जो तीन लड़कियां हैं इनके अंदर तो बहुत कुछ चेंज आ गया लेकिन समुद्र के अंदर चेंज नहीं आया, तो इस चीज़ पर आप कमेंट कीजिए। तो आंसर है the poetess throw light on the tendency of humans to be destroyed. अब इन लाइंस के थ्रू जो पोइटस ने है एक प्रकाश डाला है इस टेंडेंसी पर ह्यूमंस बीइंग की कि जो ख़त्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं वक्त के साथ। Some things of nature are never lost, लेकिन जो प्रकृति की कुछ चीज़ें हैं वो कभी भी गुम नहीं होती, कभी भी लॉस्ट नहीं होती। These thing always remain the same, और ये जो चीज़ें होती हैं ये हमेशा ही सेम रहती हैं। No matter how many years pass, और इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कितने साल बीत गए हैं। साल बीतने के साथ भी कुछ प्राकृतिक चीज़ें जो होती हैं बिल्कुल एज इट इज़ रहती हैं, लेकिन ह्यूमन बींग्स नहीं रहते। Sea is the one of them, और जो समुद्र है वो उन्हीं प्राकृतिक चीज़ों में से एक है जो वक्त के साथ कभी भी नष्ट नहीं होता। Human beings become old with the passage of time and one day they leaves this world. और जो ह्यूमन बींग्स होते हैं, जो मनुष्य होते हैं, वो वक्त के साथ बूढ़े होते चले जाते हैं और एक टाइम ऐसा आता है कि वो इस दुनिया को छोड़ देते हैं।
Even his name is not found in this world. यहाँ तक कि उनका नामो निशान भी इस दुनिया से मिट जाता है, इस दुनिया से निकल जाता है। Natural things like sea always remains as it was before. लेकिन जो प्राकृतिक चीज़ें होती हैं जैसे कि समुद्र, पहाड़, ये सब कुछ बिल्कुल सेम वैसे ही रहते हैं जैसे कि भी वह पहले थे। वक्त बीतने के साथ उन पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। तो इस पोएम में स्टूडेंट शर्ली टॉलसन्स ने इस बात पर भी थोड़ी सी लाइट डाली है कि जो ह्यूमन बींग्स होते हैं वो वक्त के साथ इस दुनिया से चले जाते हैं, उनके नामो निशान मिट जाते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ पर हमेशा रही हैं और हमेशा रहेंगी। उनके साथ वक्त बीतने के साथ उन पे कोई भी असर नहीं पड़ता। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.